नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मेरे गार्डन में देखो बहुत सुंदर फूल खिला है, सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ। कितना, ये देखो कितना प्यारा ये इसकी कली से ये फूल बन रहा है, बहुत अच्छे लग रहे हैं। और ये ज़मीन में लगा रखा है मैंने। मुझे इस फूल का नाम नहीं मालूम और ना ही अभी तक मैंने सर्च किया है कि इस फूल का नाम क्या है। अगर आप लोगों को किसी को पता हो तो ज़रूर बताना इस फूल का नाम क्या है। मुझे इसके बारे में ये पता है कि ये कटिंग से बहुत आराम से हो जाता है और मैंने इसे कटिंग से ही लगाया है और इसकी कटिंग दे भी दी है काफ़ी, क्योंकि ये मेरा काफ़ी बड़ा पेड़ हो गया है और फैल भी गया है काफ़ी। फूल बहुत सुंदर होते हैं इसके। चलिए अब आज के टॉपिक में बात करते हैं। मेरा आज का टॉपिक है कि मैं नर्सरी से कुछ छोटी छोटी नन्हे नन्हे पौधे ख़रीद के लाई हूँ और बहुत ही कम दामों में ख़रीद के लाई हूँ। मैं आपको आगे दिखाऊँगी कि मैंने कौन कौन सी पौध ख़रीदी हैं और वो मुझे किस किस दाम में मिली है। बहुत ही सस्ती, हो सकता है आपके यहाँ भी इसी रेट में मिलती हो, तो आप बताना मुझे। ये देखिए, मैंने बहुत सारी फूलों की पौध लाई है नर्सरी से और बहुत ही कम दामों में मिली है ये पौध मुझे। बताऊंगी आगे आपको कि ये किस दाम में मुझे मिली है। तो ये है pitunia. Pitunia, वैसे मैं pitunia के पौधे ख़रीद के भी लाई थी, पर हमेशा वैसे तो मैं पौधे ही ख़रीद के लाती थी बड़े बड़े। इस बार मैंने कहा एक पौध ला कर देखती हूँ, तो ये मैं पौध ख़रीद के लाई थी। और यह है calendula. आपको दिख रहा होगा कि पौधे मेरे सारे मुरझा गए हैं। ये मतलब जो मैं पौध लाई थी, तो इसमें मेरी ही गलती है, क्योंकि ये दो तीन दिन हो गए और मैंने इनमें कोई ध्यान नहीं दिया। तो अब ये दो तीन बाद सोचा कि आज तो लगा ही देती हूँ, क्योंकि मैंने गमलों में मिट्टी अच्छे से तैयार नहीं कर रखी थी ना, तो इसलिए देर हो गई पौधों को लगाने में और इन पौध की ऐसी ये हालत होगी। और ये है पैनजी, आपको दिख रहा होगा छोटी छोटी गोल गोल पत्तियाँ हैं इसकी। ये पैनजी है। इसके फूल मुझे तितली जैसे लगते हैं, जैसे तितली होती है ना, बिल्कुल वैसे ही लगते हैं। और ये ice flower है। ice flower के फूल बहुत सुंदर होते हैं, मतलब मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप बताना आपको कैसे लगते हैं। ice flower भी बहुत सारे रंगों में आते हैं। और ये है daisy, जिसे मार्केट का फूल भी कहते हैं नॉर्मल भाषा में, मतलब मैं तो मार्केट ही कहती हूँ। और इसकी हालत तो बहुत ही खस्ता हो गई है। मैं बताऊंगी आगे अपडेट में कि ये कैसे हुआ है मेरा। और ये है डहलिया, डहलिया की पौधे हैं ये। और ये चुकंदर की पौध है। मैंने चुकंदर के बीज भी लगाए हुए हैं। मैंने सोचा चलो ये पौध भी लेके चलती हूँ। और ये भी Ice flower की पौधे ये भी, ये दोनों ice flower ही हैं। तो अब मैं बताती हूँ कि हमारे यहाँ ये एक पैकेट है जो आपके यहाँ पैकेट गड्डी जो भी कहते हैं, वो दस रुपये, मात्र दस रुपये का मिलता है। तो आप सब बताना मुझे कि आपके यहाँ कितने का मिलता है। दस रुपये हर, जो आपको हर पैकेट दिख रहा है ये गड्डी, ये सब मतलब दस रुपए की है। अब मैं आज इनको लगाने जा रही हूँ तो तो मैंने सोचा इसकी वीडियो भी बना लेती हूँ। अब मिट्टी शायद इनकी बिल्कुल सूख गई है तो मैं इनको ऐसे अगर हटाने की कोशिश करूँगी तो इनकी जड़ें ख़राब हो जाएँगी। तो मुझे इनको पानी में गीला करके हटाना पड़ेगा सबको। पानी में थोड़ा थोड़ा गीला करना पड़ेगा और तब इनकी मिट्टी तब ये इनकी जो जड़ें होती हैं वो आराम से अलग अलग हो जाएँगी। जड़ों को कोई नुकसान नहीं होगा फिर, वरना अगर जड़ें ही टूट जाएँगी तो पौधा कैसे होगा? क्योंकि ये तो बहुत ही नाजुक नाजुक पौधे हैं तो इनका होना तो बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही सख्त मिट्टी है। तो मैं ऐसे करती हूँ कि इन्हें पानी में डुबा डुबा कर इनकी हर किसी की जड़ें अलग अलग करती हूँ। देखो मैं आगे बताती हूँ आपको। और ये मैंने एक छोटे से डिब्बे में पानी ले लिया है और इनको अच्छे से डुबा डुबा के मतलब हल्के हाथों से बहुत मतलब वो नहीं करना है क्योंकि ये तो वैसे ही इतनी मुरझा गई है और पौधे भी बहुत नाजुक नाजुक हैं, कहीं ख़राब ना हो जाएँ तो इसलिए हल्के से डुबा डुबा कर मैं इनको सबको अलग अलग कर दूँगी ताकि मैं आज इनको लगा दूँ और मेरे ये जो नन्ही नन्ही पौधे हैं ये ख़राब ना हो। तो ये हो रही हैं अलग अलग और ऐसे अगर आपके भी सख्त, क्योंकि ये जो नर्सरी से ये पौध आती हैं या नर्सरी से हम जो पौधे ख़रीद के लाते हैं, उनकी मिट्टी तो आप लोगों ने भी हमेशा देखी ही होगी कि हमेशा कितनी चिपकी हुई और सख्त होती है। भाई वो तो तोड़ने से भी टूटती नहीं है, बिल्कुल नहीं। जो मैं मतलब पौधे ख़रीद के लाती हूँ ना नर्सरी से बड़े बड़े पौधे, उनकी मिट्टी जब मैं देखती हूँ तो बाप रे, बहुत ही ख़तरनाक चिपकी रहती है। अगर हम ऐसे हथौड़े से भी मारेंगे तो बहुत <laughs> मुश्किल लगता है टूटना। तो ये तो नन्ही नन्ही पौधे हैं, अगर हम इनके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे तो ये पौधे तो वैसे ही ख़राब हो जाएँगे। और अब देखिए, दो दिन बाद का वीडियो है, दो दिन बाद बनाया था मैंने वीडियो। डहलिया बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल टकाटक हो रखे हैं, इन्हें कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, सही से हो जाएँगे ये। और यहाँ ये मार्केट भी अच्छा हो रखा है, मार्केट daisy जो भी है मतलब सही हो रखा है, हो जाएँगे ये। और काफ़ी सारे मैंने इनको भी एक साथ लगाया है, बाद में थोड़ा अच्छे हो जाएँगे तो तब अलग करूँगी। और ये मैंने सारी पौध एक गमले में चार चार पाँच पाँच पौध लगा दिए हैं। जब इनकी ग्रोथ अच्छी हो जाएगी ना, मैं तब जाकर इनको दूसरे पॉट में शिफ्ट करूँगी। तो मैंने सब लगा दिए हैं ये। अभी तो इनकी कंडीशन ठीक ही दिख। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।